तो hello everyone, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने यहाँ पे 22 जनवरी 2024 को नई योजना का शुभारंभ कर दिया है, प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना। इस योजना के तहत कौन-कौन पात्रता होंगे, कैसे इसे login करेंगे, कैसे रजिस्ट्रेट करेंगे, क्या इसमें स्टेप रखे गए हैं, किस प्रकार इसमें आपका जो प्रोसेस है वो रहने वाला है, वो हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप सभी को मिलने जा रहा है। तो आप पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियोस को लाइक करेंगे, अपने सभी दोस्तों के यहाँ शेयर करेंगे, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा इस नई योजनाओं को जो है लॉन्च कर दिया। और हमारा उद्देश्य रहता है कि इस योजना को जन जन तक पहुँचाना, गांव-गांव के जो गरीब परिवार हैं उन तक इसे पहुंचाना और जिन लोगों को इसकी आवश्यकता है वहां तक इसे पहुंचाने का हमारे कार्य है। हम आप सभी तक इस वीडियो को पहुंचा रहे हैं। और क्या पात्रता है, कितने पैसे मिलने वाले हैं, कौन लोग इसमें पात्र रहेंगे, कौन लोग इसमें रजिस्टर्ड नहीं करेंगे, क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिएगा और कितने लोगों को इसका लाभ मिलेगा, ये मैं आप सभी को यहाँ पे क्लियर करने वाला हूँ। रजिस्ट्रेशन फॉर login, किस प्रकार इसमें रजिस्ट्रेशन करेंगे, login करेंगे, वो प्रोसेस जो गवर्नमेंट ने दिया है वो क्या है, वो भी मैं आप सभी को बताऊंगा। थोड़ा सा समय लगेगा, इस वीडियो को आप लोग ज़रूर से शेयर करें, स्किप ना करें, वीडियोस को लाइक करेंगे, कमेंट बॉक्स में प्यारा सा thanks बोलेंगे, क्योंकि ये योजना नई है, सभी तक पहुंचानी है और स्टेप बाय स्टेप मैंने आप सभी को बताने का प्रयास करना है। ठीक है, तो आप लोग समझ गए। चलिए सीधे मैं आप सभी को ले चलता हूँ गूगल पर। गूगल पर जाने के बाद आप सभी को इसकी ऑफिशियली वेबसाइट है उसको मैं आप सभी को दिखा देता हूँ। सबसे पहले आप सभी को बताते हैं जाग, जागरण मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार आप सभी को यहाँ पे दिखाते हैं कि यहाँ पे जो है नई योजना का जो शुभारंभ कर दिया है उस योजना का नाम है प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना। प्रधानमंत्री ने नई योजना का ऐलान, ऐलान कर दिया है। आवेदन से लेकर पात्रता की एक ही सभी जानकारी आप सभी को देने वाले हैं। बाईस जनवरी को जैसे कि आप सभी को पता है इस योजना का जो है यहाँ पर अनाउंस कर दिया गया था नरेंद्र मोदी ने। यह योजना दोस्तों मैं आप सभी को बताता हूँ, सारे जो गरीब लोग हैं जिनकी आय एक लाख से एक लाख पचास हज़ार से कम है वो लोग इसमें पात्रता होंगे। जो गवर्नमेंट्स पे जॉब करते हैं वो लोग इसके पात्रता नहीं होंगे, ध्यान देंगे आप सभी, ठीक है। और इसमें जो आप सभी को कंडीशन रहने वाली है वो कंडीशन कौन-कौन सी है, इसमें लिखा है इस स्कीम में लोगों को बिजली बिल से छुटकारा मिलेगा। इस स्कीम का उद्देश्य गरीब या मध्यम वर्ग के लोगों के बिजली के बिल को कम करना है, ठीक है। इस योजना के बारे में थोड़ा सा आप सभी को और डिटेल्स में जानकारी बताते हैं, ठीक है। ये ये योजना क्या है और कैसे इसमें रजिस्ट्रेशन करेंगे, ठीक है। प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना के तहत एक करोड़ से ज़्यादा घरों में रूफटॉप सोलर पैनल लगाए जाएंगे, ठीक है। मतलब कितने लोगों को, एक करोड़ लोग, बहुत होते हैं दोस्तों एक करोड़ लोग, कहीं ना कहीं इसमें आपका नंबर भी होगा। इस सोलर पैनल की मदद से लोगों को एनर्जी का साधन मिलेगा, प्लस दरअसल ऊर्जा क्षेत्र में आत्मनिर्भर लाने के लिए सरकार ने इस स्कीम को शुरू किया है। मतलब मोदी जी ने भारत में अगर बाई चांस कोई इस तरीके का टेक्निकी एरिया आएगी तो सौर ऊर्जा के थ्रू आप लोग अपना गुजारा कर सकते हैं, ठीक है। इस स्कीम में गरीब और मध्यम वर्ग के लोग सम्मिलित रहेंगे, ठीक हो गया। ये नहीं कि आपकी इनकम तीन लाख चार लाख है या आप बिजनेसमैन है, आपके लिए ये स्कीम यहाँ पे नहीं हुई है। ये स्कीम सिर्फ गरीब लोगों के लिए, मध्यम वर्ग के लोगों के लिए, जो साल में मात्र एक लाख डेढ़ हजार डेढ़ लाख ही कमाते हैं, उससे कम ही जिनकी इनकम है, ठीक है, जिनके घर में कमाने वाला नहीं है, दो दो तीन तीन सब बेरोजगार हैं जो, ठीक है। इस प्रकार गांव देहात के लोगों के लिए इस योजना का मेरे हिसाब से चलाया गया है, क्योंकि शहरों में हर प्रकार की सुविधाएं मिल जाती हैं, गाँव में नहीं मिलती हैं। हो सकता है शहरों में भी इस प्रकार के लोग आते हैं जो एक यहाँ पर स्पष्ट कर दिया गया है कि इस योजना के लिए आवेदक की वार्षिक आय एक या डेढ़ लाख से अधिक नहीं होनी चाहिए, ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है। स्पष्ट दे दिया गया है आ, जो है जागरण डॉट कॉम न्यूज़ पेपर के माध्यम इस योजना का लाभ केवल भारतीय को मिलेगा और आवेदन आ, करते समय सभी दस्तावेज सही होने चाहिए। आवेदक किसी भी सरकारी सर्विस में नहीं होने चाहिए। दोस्तों मैंने आप सभी को पहले बताया था, हमारी वीडियो के माध्यम से आप सभी को सटीक जानकारी मिलेगी, इसीलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। आवेदन किसी भी सरकारी सर्विस में नहीं होनी चाहिए, भले यार टीचर हो, पुलिस वाले हो, डॉक्टर हो, तो आप सभी को इसका जो है इसका लाभ आप सभी को नहीं मिलेगा अगर आप लोग गवर्नमेंट जॉब पे नौकरी करते हो। चलिए अब जान लेते हैं क्या है जरूरी दस्तावेज, ठीक है। रजिस्ट्रेशन तो मैं आप सभी को बताऊंगा ही, लेकिन उससे पहले आप सभी को बताता हूं कि इसमें जो है दस्तावेज जो मेन चीज़ है आपके पास जो कागजात होने चाहिए वो क्या क्या है। अगर कागज ही नहीं होंगे तो दोस्तों तो आप इसे कैसे अप्लाई करोगे, चलिए जान लेते हैं क्या है जरूरी दस्तावेज। नंबर एक, आधार कार्ड। दोस्तों भारत में अगर आप लोग रहते हैं तो आधार कार्ड आप सभी के पास ज़रूरी है, ठीक है, है ही। और एड्रेस प्रूफ, एड्रेस प्रूफ में दोस्तों स्थायी निवास प्रमाण पत्र आप सभी का आ जाता है। अगर स्थायी प्रमाण पत्र नहीं है तो दोस्तों आप सभी को नहीं मिलेगा। आपको जो है भारत का स्थायी निवासी होना चाहिए, ठीक है, आपके पास कोई ना कोई प्रूफ होना चाहिए भारत का। बिजली का बिल या वोटर आईडी कार्ड भी चलेगा। इनकम सर्टिफिकेट, इनकम सर्टिफिकेट कैसे बनेगा, सीएससी से बन जाएगा आपके नज़दीकी, ठीक है, जिसे हम लोग आय प्रमाण पत्र कहते हैं। एक लाख से डेढ़ लाख से कम होना चाहिए। मोबाइल नंबर, बैंक पासबुक जिसमें आप सभी का भारत सरकार जो है पैसा डालेगी, और पासपोर्ट साइज की फ़ोटो और राशन कार्ड, ये दस्तावेज आप सभी को रख लेने हैं। अब मैं आप सभी को बताता हूँ इसमें जो है इसको आवेदन कैसे करें। इसकी ऑफिशियली वेबसाइट देख सकते हैं, आ, सोलर, सोलर रूप डॉट जी ओ वी डॉट in, यह है ऑफिशियल वेबसाइट। इसमें भी जाके आप सभी को दिखाएंगे।
इसके बाद होम पेज पे जाने के बाद अप्लाई जो है अप्लाई के जो है बटन को क्लिक करें, ठीक है। उसके बाद अगर आप अपने राज्य और ज़िले को सिलेक्ट करें, बाकी सारी जानकारी दर्ज करें, ठीक है। इसके बाद इसके बाद अपना बिजली का बिल नंबर भरें, ठीक है। बिजली का बिल नंबर भी आप सभी को अभी बताऊंगा आप सभी को मैं, पहले ध्यानपूर्वक सुन लो। विद्युत खर्च जानकारी भरें और बेसिक इन्फॉर्मेशन भरें। भरने के बाद सोलर पैनल डिटेल्स डालें। अपने अप, आप अपने छत का एरिया माप लें, मतलब जहां पर आप सभी को सोलर लाइट लगानी है उसका एरिया नाप लो, ठीक है। कितना बाई कितने का आप सभी को लगाना है। आपको छत के एरिया के अनुसार ही सोलर पैनल को जो है सिलेक्ट करके अप्लाई करना है। जब आप लोग अपनी छत को नाप लेंगे वहाँ पर उतना बाई उतने का आप लोग वहाँ तब भरेंगे, ठीक है। इस तरह से आप आवेदन कर देंगे। आवेदन पूरा होने के बाद सरकार इस योजना के तहत सोलर पैनल लगाने की सब्सिडी अकाउंट्स बैंक अकाउंट्स में डालेगी, ठीक है। आप सभी को दिखा दिया हमने जागरण न्यूज़ के अनुसार। चलिए आप जानते हैं इसकी ऑफिशियली वेबसाइट कौन सी थी। यहाँ पर मैंने आप सभी को भी बताया था, उस वेबसाइट पर हम लोग चले जाते हैं। चलने के बाद यहाँ पर देखो solar roof top dot G O V dot in की ऑफिशियल वेबसाइट पर हम लोग चले जाते हैं, ठीक है। चलिए सीधे मैं चल ले चलता हूँ। दोस्तों इसकी ऑफिशियली वेबसाइट पर आप सभी आ गए हैं। Solar roof top dot G O V dot in इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। अब आप सभी को इसकी होम पेज पर आ जाना है, जैसे कि मैंने आप सभी को बताया था। होम पेज पर आने के बाद सबसे पहले आप सभी को रजिस्टर्ड करना होगा। अगर आप लोग इसमें रजिस्टर्ड नहीं होंगे तो इसका लाभ आप सभी को नहीं मिलेगा। दूसरा प्रोसेस है लॉग इन here. अब मैं आप सभी को बता रहा हूँ रजिस्टर्ड कैसे करें। इस पर क्लिक करेंगे, थोड़ा सा इंतजार करेंगे, नीचे आप सभी को रजिस्टर्ड का फॉर्म खुल के आ जाएगा, ठीक है। पहले रजिस्टर्ड करेंगे। स्टेप टू दिया गया है कंज्यूमर अकाउंट डिटेल्स। अब आप सभी को अपना डिस्ट्रिक्ट ओपन कर लेना है। दोस्तों मैं एक उत्तराखंड से हूं तो उत्तराखंड डालूंगा। उत्तराखंड में इलेक्ट्रिसिटी की कौन सी कंपनी चल रही वो लिख लेना है, उत्तराखंड पावर कॉर्पोरेशन लिमिटेड। अब यहाँ पर अपना डिस्ट्रिक्ट डाल लेना है, कौन से डिस्ट्रिक्ट से हैं ये है। अब आपका अकाउंट नंबर डाल लेना है, कौन सा कंज्यूमर अकाउंट नंबर यहाँ पर आप सभी को डाल लेना है। चले यहाँ पर अपना बिजली के बिल का अकाउंट नंबर डालेंगे, स्टेप टू में क्लिक कर देंगे। दोस्तों हमने अपना यहाँ पर बिजली का बिल डाल लिया। अब कह रहा हमारा मोबाइल नंबर डालो, जिस पे हम यहाँ पर सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे। स्टेप टू में आ चुके हैं, ठीक है। अब ध्यान देंगे, अपना मोबाइल नंबर डालेंगे आप सभी यहाँ पे, जिस पे ओटीपी जाएगा, ठीक है, और अपनी ईमेल आईडी डालेंगे, ठीक है। मोबाइल नंबर और मोबाइल ओटीपी, जो ओटीपी आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर गया है ओटीपी। चलिए मैं अपने यहाँ पर ऊपर मोबाइल नंबर डाल लेता हूँ, ओटीपी डालेंगे। और ईमेल आईडी ऑप्शनल है, इसमें ऑप्शनल का मतलब डाल भी सकते हैं, नहीं भी डालेंगे। नीचे कैप्चर कोड है और सबमिट पे क्लिक कर देंगे और आपका सक्सेसफुली रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। आपके ईमेल आईडी में भी ओ ओ टी पी वगैरह चले जाएगी। इस पर डालने के बाद आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। अब आप सभी को अपना मोबाइल नंबर डाल के यहाँ पे login कर लेना है, ठीक है। चलिए अब मैं आप सभी को बताता हूँ इसमें स्टेप जो है स्टेप टू आ चुका है। स्टेप थ्री कौन सा होगा, login कैसे करते हैं, ठीक है। ध्यानपूर्वक आप सभी ने रजिस्ट्रेशन वगैरह कर लिया। नीचे सबमिट का बटन है, इसे आप लोग यहाँ से सबमिट कर लेंगे। उसके बाद नीचे आप सभी को स्टेप वन दिया है। स्टेप टू में दोस्तों आप सभी को यहाँ पर क्या करना है, मोबाइल नंबर डालना है, ओटीपी डालना है, संदूक का एरिया वगैरह डालना है। नंबर थ्री में दोस्तों देख सकते हैं आप सभी यहाँ पे क्या क्या लिखा हुआ है, रजिस्टर्ड फॉर द, ठीक है। और नंबर चार में one installation for over submit the, आप सभी इस, इसको सब पढ़ लेना है। पढ़ने के बाद ही आप सभी इसमें जो है आ, सारी जानकारी फिल कर। टोटल जो है दोस्तों इसमें आ, सात जानकारियां हैं, देख सकते हैं आप। पहले छह जानकारी आप सभी को यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। छह स्टेप में आप सभी को कह रहा है कि अकाउंट विद इन थर्टी डेज, मतलब थर्टी डेज इसमें लग सकता है आपका अकाउंट्स में जो भी account details send and cancelled cancelled cheque thought a portals, मतलब come your account within thirty days. तीस दिन के अंदर दोस्तों जो चेक वगैरह है कैंसिल हो सकता है या आपके अकाउंट्स में इसका पैसा भी आ सकता है। इसको टोटली आप सभी को पढ़ लेना है, ठीक है। अब अगली वीडियो में आप सभी को बताऊंगा कैसे आप सभी को इसके घर की नाप वगैरह कर लेनी है। और यहाँ से आप सभी login कर सकते हैं। इसका पहले स्टेप में आने के बाद यहाँ login दिया हुआ है, मोबाइल नंबर डालेंगे वही वाला जो आपने पहले रजिस्टर्ड में डाला था, और उसके बाद आगे का प्रोसेस आप सभी यहाँ से कर सकते हैं। तो thank you all friend, bye bye, take care. जल्दी ही मिलते हैं नई वीडियो नई टॉपिक। आज का हमारा यही टॉपिक था, आप सभी को समझाना था किस प्रकार आप सभी को क्या करना है, ठीक है। तो अधिक सहायता के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मैं अगली वीडियो में आप सभी को बता सकूं कि इसके लिए सोलर के लिए कैसे आप लोग अप्लाई करें। आज का हमारा टॉपिक था कैसे रजिस्ट्रेट करें इस फॉर्म को, ठीक है। तो थैंक यू ऑल फ्रेंड्स।